तो फाइनली आधा घंटा में नहा लिए और साबुन से ही नहाए, साबुन से धोना पड़ा बाल को क्योंकि शैम्पू नहीं था।
हम नाली देखिए अंकल आंटी हम नाली।
एक पै एक पाउच शैम्पू था तो बस शगुन को नहा दिए क्योंकि उसका बाल धोना। मुझे भी खांसी वासी हो गई है, पहले तो हुआ नहीं था कभी इतना ज़ोर से, लेकिन आज हो गया खांसी। और सर्दी की वजह से मुझे इसलिए इतना कुछ हुआ ना क्योंकि आ, दो तीन दिन से इधर पूरा काम कर रहे थे ना, कुदाल उदाल चलाना बहुत हार्ड वर्क होता है, जो नहीं किया रहता उसका बॉडी ऐसे ही। बाबू अभी सो ही रहा है, शगुन उठ गई है। तो बाबू बहुत देर से पहले से बोल रहा था ना पंजाबी तड़का खाएंगे, और शगुन को भी कुछ खाने का मन कर रहा था। अभी आया है, दवाई लाया खांसी वाला,
ये ऑरेंज ये ऑरेंज है
जड़ते जड़ते हैं।
ये खांसी वाला दवाई लाया, दो फीवर वाला, फीवर है कि सर्दी है, दो ना यार, यही तब से हमको एकदम रुला के रखा एकदम, दो ना,
ये ऑरेंज ये ऑरेंज है।
दे दो मम्मा।
इतना परेशान किया ना, जो शगुन को परेशान किया था सब ब्लैंकेट ब्लैंकेट सब छीन लिए, माफी मांगने लगा, तब जाके राहत दिए इसको। बोलता है कैसा लग रहा होगा शगुन को भगवान। दोस्तों आज सोमवार है, कल रविवार को हम लोग स्टार्ट किए थे जो आप देखे अभी, लेकिन नहीं बना पाए थे क्योंकि कल तबीयत तो बहुत ज़्यादा ख़राब था, ब्लॉगिंग करने की स्थिति में नहीं थे, और प्लस लाइट भी नहीं था, फ़ोन चार्ज भी नहीं था। तो आज डायरेक्ट हम मंडे को स्टार्ट किए हैं। अभी हमारी तबीयत बिल्कुल ठीक नहीं हुई है, ना के बराबर ही ठीक है। दोनों बच्चे दवाई पे हैं, मैं भी हूँ। शगुन यहाँ कब से सोई हुई है चटाई में, इधर बाबू भी है। शगुन तो सुस्त हो जाती है, थोड़ा सा भी बर्दाश्त नहीं कर पाती है, लेकिन कीसू इतना फीवर रहता है, इसके बावजूद पूरा घूमते रहता है, टहलते रहता है, रेस्ट नहीं करता है।
यहाँ पे तो यहाँ पानी है यहाँ दुकान पानी लाई है।
तो दोस्तों यहाँ पे देख रहे होंगे पानी है टब में, क्योंकि हम लोग बहुत दिन से, चार दिन से नहाए नहीं है, इसीलिए हम लोग सोचे कि सबको यहीं पे नहा लेंगे। जा शगुन ले आओ बेटा, शगुन जा, कपड़ा निकाल दिए हैं, ठीक है।
ये वीडियो जो आप लोग देख रहे हैं शनिवार की रात का है, है ना, रात के ग्यारह बजे। बाबू सोया था, उधर हम उधर वो सब लोग। अचानक ये टच किया तो देखा बाबू का बदन पूरा तप रहा है और ये बाबू उल्टी करना शुरू कर दिया। एक बार इससे भी पहले कर चुका था जो मैं साफ़ कर चुकी थी, और जब ये उल्टी करने लगा ना तो फिर इसको देख के मुझे भी होने लगा, तो फिर इसी को बोले साफ़ करने के लिए। और घटना यहीं तक नहीं घटा, पीछे जो बच्ची है ना वो भी बहुत ज़्यादा फीवर में तप रही है। और ये लोग जैसे सोया इसको साफ़ सुथरा करके, उसके बाद दोस्तों मेरी जो हालत ख़राब हुई शनिवार की रात को, मतलब मरने लग गए थे। हमको लगा शायद सुबह का सूरज हम नहीं देख पाएंगे। बदन में दर्द, कपकपी, फीवर ज़ोर से, पूरा रात भर कराते कराते, अब पूरा रात भर आवाज़ निकाल निकाल के इसी तरह रात बिताए हैं। मतलब ऐसी ख़राब स्थिति थी मेरी।
और इसी वजह से रविवार को हम ब्लॉग नहीं डाल पाए थे, क्योंकि बिल्कुल भी कंडीशन में नहीं थे। पूरा पूरा संडे मतलब कि हमको लग ही नहीं रहा था कि हम आज कुछ कर पाएंगे। शाम के चार बजे ब्रश किए थे दोस्तों, और तब तक यही स्थिति था। तो मुश्किल से हम इतना सा रात का क्लिप ज़बरदस्ती में बना पाए थे, क्योंकि ज़रूरी भी था थोड़ा सा।
कपड़ा रखे हैं, हाँ तीनों का। छोड़ दो बेटा, पानी गंदा नहीं करो। जा जग लेके आना किसु और साबुन, जा।
साबुन।
हाँ जाओ साबुन लेके आना और जग, जाओ। साबुन नहीं लाया? साबुन ये वाला जग नहीं, दूसरा जग, ये गंदा जग है, जाओ जाओ।
ठीक है।
छी छी, रेड वाला ले लाइएगा, देखिए रेड वाला बाहर है।
तो ये ये
हाँ चाहिए। चलो इधर आओ, सबसे पहले कौन नहाएगा?
ये बनाएंगे ना।
कौन? पीढ़ा में बैठ जाओ, पीढ़े में बैठ जाओ, नहा देंगे, जाओ। इतना पानी इन्हीं दोनों बच्चा का है, पता नहीं मेरा क्या होगा। हमको भी नहाना है सर धो के। तो फाइनली आधा घंटा में नहा लिए और साबुन से ही नहाए। साबुन से धोना पड़ा बाल को क्योंकि शैम्पू नहीं था।
हम हम नाली देखिए अंकल आंटी हम नाली
एक पा-, एक पाउच शैम्पू था तो बस शगुन को नहा दिए क्योंकि उसका बाल धोना ज़्यादा ज़रूरी था। तो बाबू भी नहा लिया है,
हम नाली हम गई। देखिए मम्मा का क्या चले ये मम्मा का क्या
नहा के सो गई। शगुन को लाने भेजे है खाना, रो रही है अब, मतलब गजब कर रही है, जहाँ पड़ती वहीं पे सो जाती है, ना खाना खाना चाहती है ना एक्टिव रहना चाह रही है। वहाँ सब्जी वाले में रो रही है, मेरे डर से हमको ऐसे पूछ रही है। पानी नहीं लाई? हाँ पानी निकाल के रखे। इस तरह करोगी तो कैसे स्कूल जाओगी? तुम एक्टिव रहो थोड़ा। जाओ पानी लेके निकाल के रखे हैं वहीं पे, तो गिलास में रखे हैं पीछे तरफ, बर्तन रहता उधर। तो यही सुबह बनाए थे घोल के रोटी। अरे एक और रोटी बनाए, रोटी सुबह का है, अभी बारह बज रहा है।
हुआ
किसु आज दो दिन में खाना खा रहा है, कल तो पूरा दिन मेरे घर खाना नहीं बना है, कुछ नहीं। खाना वाना खा लिया और अब अंदर जाएंगे क्योंकि बहुत तेजी से धूप लग रहा है। हाँ फिर बेटा बोला पानी हटाओ ना, इसीलिए डालो ना वहाँ।
मेरा अंकल ने मेरा डंडा सूख गया।
हाँ, डंडा सूख गया। चलो सारा कपड़ा डालो इसमें, कपड़ा उपड़ा सब साबुन उबुन डाल दो उसमें,
देखिए अंकल आंटी, देखिए अंकल आंटी, ये डंडा सूख गया।
सब डालो, जल्दी जल्दी डालो सब।
तो नहीं घूमला कहाँ है?
उठा साबुन उठा ना पहले, इधर कपड़ा है इधर, हाँ सब उठाओ। जा किसु पीढ़ा लेके जाओ
कहाँ है?
वहाँ,
वहाँ।
हाँ सब पीढ़ा उड़ा पहुँचा जाओ।
ये अंदर नीचे।
हाँ
मेरा
हाँ हाँ
है।
रो रो नहीं हो रहा।
<laughs> ये बच्चा क्या कह रहा है, गाना बनाओ ना, मतलब रील वाला वीडियो बनाने बोल रहा है। जा वो मोटा वाला लेदरा उठा बेटा, ओढ़ेंगे अभी, लेदरा उठाओ, खींचो, धूप लगने के लिए उठाओ। सब्जी जो लगाया था ना एक सप्ताह से ओवर हो गया है, मतलब संडे संडे एक सप्ताह हो गया, कल संडे था और पिछले संडे को लगाए थे, तो ये सब निकल गया है। ये बीन है, फ्रेंच बीन है, ये निकल गया। इधर मटर था वो नहीं निकला है, और उधर एक और सब्जी जो लगाए थे वो भी नहीं निकला। उधर चना का निकल गया है, हमको लगता है उसमें और टाइम लगा, काफ़ी सूखा था। दवाई पी लो, आओ पी लो, पी लो, नहीं पिएगी ठीक है ना। सूझ ले क्या, सूझ रखो नीचे, सूझ रखो।
हम पहनेंगे।
अभी कहाँ पहनेगा, अभी सोएंगे ना हम लोग, चलो रखो अभी। ए,
लग रहा था।
पियो, शगुन खुद से दवाई पी जाती है, पियो।
पापा सो रहे थे, मामा पापा सो रहे थे, अंकल आंटी पापा सो रहे थे, अंकल आंटी पापा सो रहे थे, लेकिन पापा से डर, पा-, पापा से डर लग रहा था, लेकिन अंकल आंटी पापा से डर लग रहा था।
मुझे भी खांसी वासी हो गई है, पहले तो हुआ नहीं था कभी इतना ज़ोर से, लेकिन आज हो गया खांसी। और सर्दी की वजह से मुझे इसलिए इतना कुछ हुआ ना, क्योंकि, अ, दो तीन दिन से इधर पूरा काम कर रहे थे ना, कुदाल उदाल चलाना बहुत हार्ड वर्क होता है, जो नहीं किया रहता उसका बॉडी ऐसे रिएक्ट करता है। नहीं तो हम सर्दी वर्दी से कभी परेशान नहीं होते इतना ज़्यादा। और जीवन में पहली बार ऐसा दौर आया, कभी ऐसा नहीं था कि बच्चे इधर पड़े हुए हैं और हमको बच्चों तक का सुध नहीं है। मतलब परसों रात और कल पूरा दिन क्या क्या हुआ हमको कुछ पता नहीं है, कैसे हुआ कुछ नहीं। दो बजे जब इसका पापा बोला ब्रश कर लो, ब्रश कर लो, दवाई खा लो, तब जाके उठे हैं, किसी तरह ब्रश किए, दो टोस्ट खाएं और जाके दवाई खाएं। और नहीं तो कभी भी बीमार भी पड़ते थे ना, बच्चों को खाना हम हर हाल में खिलाते थे, चाहे जितना बार खिला पाए। कल मेरा बच्चा एक बार भी खाना नहीं खाया, मुश्किल से वो खिचड़ी बनाया था गोबर जैसा, दोनों बच्चे कोई नहीं खाया। आज सुबह सब नमक नहीं डाला था, एक भी नहीं नमक डाला था, तो दोनों बच्चा लोग खाया नहीं, फिर खिचड़ी आज फेंकाया।
खिचड़ी में नमक नहीं।
तो ऐसा स्थिति था। और सुबह उठे फिर भी आज रात फिर हालत ख़राब था हम लोग सब का। हमको लगा कि नहीं दुर्गा पूजा हम लोग का गया है ना, अभी भी नहीं कुछ कह सकते हैं जब तक पूरी तरह से ठीक नहीं होंगे। तो काढ़ा बनाया, तुलसी पत्ता, अदरक, गोलकी मतलब काली मिर्च का सब चूर के और उसका बनाए, खुद पिए। बाबू को आधा गिलास जैसे दो टाइम दिए, शगुन को दिए, उसके पापा को बोतल में भर के दे दिए हैं कि पीते रहना, क्योंकि सबसे ज़्यादा हालत उसका भी ख़राब है। हम लोग तो घर में है, वो तो काम पर गया है, ज़बरदस्ती जाना ही पड़ता है, अभी फेस्टिव सीजन है तो चला गया है। अभी दोनों बच्चों को सुला देते हैं। और टीवी का हमारा जो सेटअप बॉक्स है वो भी ख़राब हो गया परसों ही, जिस दिन शगुन हॉस्पिटल गई थी उसी दिन ख़राब हो गया। और उसका भी बोला बनाने का छः सौ लेगा।
मतलब इस बार दुर्गा पूजा में हम और इसके पापा कपड़ा उपड़ा नहीं ले पाएंगे क्योंकि बहुत ज़्यादा पैसा खर्चा हो गया। थोड़ा मोड़ा बचा के रखे थे। हम सोचे कि इसके पापा को ही बोलेंगे कि तुम ही ले लो, क्योंकि वो बाहर बाहर आता जाता है ना, काम वाम करता है, तो हम तो फिर भी घर ही में रहते हैं, तो वो भी नहीं ले पाएगा मेरे ख्याल से। तो देखते हैं क्या होता है।
बाबू अभी सो ही रहा है, शगुन उठ गई है। तो बाबू बहुत देर से पहले से बोल रहा था ना पंजाबी तड़का खाएंगे, और शगुन को भी कुछ खाने का मन कर रहा था। मेरे पास कुल मिला के तीस रुपया है, तो देखते हैं शगुन क्या क्या लाएगी इसमें से। रिपीट करो।
केक और नमकीन बिस्किट
हाँ हाँ,
और
जल्दी बोलो ना, माथा खुजा रही है।
केक, नमकीन बिस्किट, उसके बाद कुरकुरे दो पैकेट और पंजाबी तड़का दो पैकेट।
हाँ हाँ, धीरे से खोलो। और देखिए सुबह जो रात में खिचड़ी बनाया था ना कल, वो आज फेंका सुबह सुबह, गाय को दिया था, गायों ने खाई। बिना नमक का क्या खाएगा। जल्दी जाओ ना, भूलना नहीं। कुरकुरे, पंजाबी तड़का, ये दोनों दो दो है, बिस्किट और पेस्ट्री। फट से जाओ, गिरा मत लेना पैसा। तो इसको इसलिए भेज रहे हैं ना ताकि थोड़ा सा एक्टिव रहे, क्योंकि बहुत ज़्यादा सुस्ती पन्ना कर रही है, जा जा के सो जा रही है। दुकान के नाम पे उठी है एक्साइटेड होके, देख रहे कैसे चल रही है, कई साल में पहुंचेगी, कई साल में आएगी।
दोस्तों <coughs> मतलब कि सात बज गया। <coughs> मैं अचानक मेरा खांसी उठ गया है। हम जानबूझ के सुबह से तेजी तेजी से सांस नहीं ले रहे थे, अभी बहुत जोर से सांस खांसी हो गई, इधर एकदम जल रहा है पूरा, डर लग रहा है इतना ना, पता नहीं आने में भी अभी टाइम लगाएगा।
कहाँ चल रहा है? कहाँ चल रहा है?
यहाँ एकदम पागल लग रहा है, लग रहा है सब बाहर निकल जाएगा यहाँ से छिला करके, इतना जोर से खांसी।
कहाँ कहाँ चल रहा है? कहाँ
कम से कम ठीक हो गया लेकिन नहीं हुआ, सूखा खांसी है ना, पूरा अंदर तक एकदम जल रहा है।
कहाँ पे कहाँ पे चल रहा है?
इस तरह से है। आ, छोड़ दो ना।
कहाँ कहाँ पे कहाँ?
अभी आया है दवाई लाया खांसी वाला,
ये ऑरेंज, ये ऑरेंज है,
ठंडी लग रहा था, जड़ते जड़ते हैं।
ये खांसी वाला दवाई लाया, दो फीवर वाला, फीवर है कि सर्दी है, दो ना यार, यही तब से हमको एकदम रुला के रखा एकदम, दो ना
ये ऑरेंज, ये ऑरेंज है।
दे दो मम्मा को।
इधर खाने दो ना, थोड़ा राहत मिलेगा। रे आधा घंटा से परेशान है। दवाई खा लिए, सिरप बाकी। मेरा पैर ना ऐसा ऐसा झिनझिनी झिनझिनी भर गया दोनों पैर में, पागल लग रहा।
हम्म, पानी नहीं पीना।
पापा,
बहुत कड़वा।
दे दो साबुन को भी दे दो,
हम्म, उसको तुम ही देना, हम नहीं सकेंगे हाला गोला।
What कर बा?
किसको को दे दो कम से कम।
पकड़ो ना, ये तो पी जाएगा। टेस्टी है, यमी यमी है।
नहीं नहीं,
अरे रे है यमी, आओ।
नहीं नहीं है।
आ गया ना दोस्तों, दोनों बच्चे का कपड़ा मंगा है ऑनलाइन, बहुत महंगा पड़ गया क्योंकि दुकान वाला क्या होता है तो आप लोग जानते ही हैं। और वो आदमी के पास दो ही ऑप्शन है, पहला भी ख़राब दूसरा भी ख़राब। आप किसी एक को भी लेंगे ख़राब होगा, बाद में बोलेगा तुमको दिखा करके तो लिए थे, इसलिए थोड़ा सा महंगा होता है, थोड़ा नहीं ज़्यादा होता है, लेकिन हम ऑनलाइन ही मंगाते हैं। तो शगुन का प्रोडक्ट आज आया है और फर्स्ट क्राई से, और बाबू का शूज़ मंगाया है, ये दुकान से ही मंगाया है, तीन सौ रुपये का है। हमको अच्छा लगता है बाबू पे ऐसा वाला जूता, तो इसीलिए मंगवाया। एक और मंगवाया तो, तो टूट फाट के ख़त्म हो गया क्योंकि बहुत रफली पहनता है ऐसा वाला शूज़ ना, आवाज़ करता है ना तो इसको बहुत अच्छा लगता है। बाबू का भी कपड़ा मंगाया है, बहुत सुंदर सा है। दोनों का मिला के हमको तीन हज़ार पड़ गया, शगुन का दो और किस्सू का एक हज़ार। और इसीलिए इतना ज़्यादा बजट हो गया ना कि मेरा कपड़ा नहीं खरीदाएगा, इसका पापा का भी नहीं।
ये ये तो सही है।
हमको बोला था कि तुम ले लो, लेकिन हम बोले कि तुम ही ले लो, तुम बाहर आता जाता है। लेकिन फिर अभी क्या है, दवाई ववाई का हो गया है, अब पता नहीं इसके पास बजट है कि नहीं, मेरे ख्याल से नहीं होगा, तो इसका भी कपड़ा नहीं आएगा। दो ना च्यवनप्राश, देखो कच-, कच्छा ले लेगा, कच्छा कच्छा पहन के मेला घूमेगा। तो बोल रहा अभी खाएगी, हम तो अभी खाएंगे भैया, ऐसा लग रहा है ना हम एकदम सब कुछ खा के ठीक होना चाहते हैं, एकदम बर्दाश्त नहीं हो रहा है। नया वाला शूज का ही पोस्टमार्टम अभी से कर रहा है। कल भी आया था एक और था ऐसा ही वाला, ही साइज छोटा ले लिया था, तो हम चेंज करवाए। कल तो एक बार पैर में डाल लिया ना, खोल ही नहीं रहा था, खोल के बहुत मुश्किल से छुपा के रखे थे, आज एक्सचेंज करके आया है। इसका कलर देख के भाग गया च्यवनप्राश का। ना केक है नहीं खाएगा, हम कभी नहीं खाते ये सब चीज़, लेकिन समस्या बहुत ज़्यादा है इसीलिए खाना पड़ रहा है।
खाना टेबल पर आज खाना टेबल पर
हाँ, अचानक खा रहे हैं तो कान की तरफ दोनों तरफ दर्द हो रहा है, बहुत दिन बाद ऐसा वाला हुआ है। पहन के सोएगा।
उस पर मैडम।
ये कल आया ना परसों शनिवार के रात में, इसको भी बीमारी आ गया, ठीक है। इतना परेशान किया ना, जो शगुन को परेशान किया था, सब ब्लैंकेट ब्लैंकेट सब छीन लिए, माफी मांगने लगा, तब जाके राहत दिए इसको। बोलता है कैसा लग रहा होगा शगुन को, भगवान अभी समझ में आ रहा है, ऐसा बोलने लगा था। सूस बना दिए, चमक रहा है किस्सू। तो मिलेंगे आप सभी से नेक्स्ट ब्लॉग में, अगर जान बचा तो, वरना सोए सोए फलाट हो जाएंगे, आप सभी को पता भी नहीं चलेगा। क्योंकि मेरे साथ ऐसा आदमी है ना जो खबर भी नहीं करेगा, बहुत घटिया आदमी है, बहुत ही घटिया क्वालिटी का। तो हम भी इसके लिए कबर खोद के जाएंगे, मरते समय भी कबर खोद के जाएंगे।
हाँ, कैसा लग रहा है शूज पहन के?